नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Rur vs Khw के बीच जो खेला जाएगा Oman D20 का मैच। बहुत इंटरेस्टिंग एंड स्मॉल analysis होगा, मतलब छोटा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं वीडियो में। थोड़े से वन डे में जो प्लेयर्स अच्छे खेल रहे थे ना वहाँ वो इस मैच में भी अच्छे खेल रहे हैं, बट आपको कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्शन में ना हेल्प भी करेगा ये स्टैट्स। प्लेयर्स के करेंट रिकॉर्ड, थोड़े से पास्ट रिकॉर्ड आप चाहो तो रिव्यू कर सकते हो, फिर कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस। तो मेक श्योर करना आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना। एंड ऐसे ही गाइस डोमेस्टिक मैचेस के exclusive and details analysis video चाहिए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, खास करके न्यू सीरीज में तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। And final future update specially for BBL जैसे मैचेस, इनके कवरेज आपको केवल टेलीग्राम पे दिया जाता है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, या फिर कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ लिंक से ब्लू कलर का लिंक है, लिंक से आप इजीली टेलीग्राम ट्रैक कर पाओगे। आता हूं मैं इस मैच के analysis में। डेढ़ सौ रन एवरेज स्कोर मान के चलो फिलहाल, क्योंकि लास्ट के कुछ मैच में ना रन अच्छे बने हैं। Rur मुझे ना थोड़े से बेटर टीम भी लग रहा है। देखो KHW ने विन किया लास्ट मैच, एक बहुत बढ़िया विन था, बट ओवरऑल देखोगे तो अगर बैलेंस देखोगे तो मेरा हिसाब से Rur खराब नहीं है। तो एक बैलेंस मैच होगा जहाँ पे ना एक बैलेंस टीम आपको बनाना पड़ेगा। साढ़े नौ बजे से पहले तक टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, फ्यूचर अपडेट्स वगैरह आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा। बैटिंग से अगर मैं बताऊँ ना तो गाइस क्या Rur अगर देखोगे वसीम अली सात मैच में ना 294 रन बनाया 42 का एवरेज से सीनियर वनडे में। यहाँ पे भी इन्होंने अच्छा रन बना रहे। मोहम्मद नदीम हो गया, इन्होंने बैटिंग अच्छा किया, बॉलिंग अच्छा किया। इस सीरीज में भी इन्होंने गाइस अब तक बॉलिंग तो अच्छा किया है। बर्गर बर्गर जो है ना, बर्जर जो भी है यार, ये एक इस मैच में ना पंत हो सकता है, क्योंकि जनता इनको इग्नोर करेंगे। आप इनको बैक कर सकते हो। चालीस का एवरेज है ना, छः मैच में 238 रन, एक अच्छा अटैकिंग बैट्समैन है। बाकी अगर देखोगे सानू इब्राहिम छः मैच में इक्कीस है, आ, कुछ इक्कीस का एवरेज से रन बनाए। अब KHW से अगर मैं बताऊं, अमीर कलीम सात मैच में 29 का एवरेज, सबसे ज़्यादा रन है इनका। फिर इनके बैटिंग ऑर्डर बहुत वीक है, मतलब इनके जीशान इस बार टी ट्वेंटी में अच्छा खेल रहा है, बाकी इनके पास कोई ऐसा नहीं है कि जो भयंकर वाले बैट्समैन है। हाँ, एक आधा मैच में आगे पीछे रन बना लेंगे कोई, बट जो कंसिस्टेंट होते हैं खास करके बड़े मैच बड़ी टीम के अगेंस्ट, वो शायद आपको इस टीम से प्रोवाइड ना हो, ध्यान देना ये सब पॉइंट में। एंड हाँ, फ्यूचर अपडेट्स एंड खास करके बीबीएल जैसे मैचेस के कवरेज के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, या फिर कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ, या फिर आप सर्च भी कर सकते हो at the rate team F D F Telegram पे जाके। बॉलिंग से अगर देखोगे ना Rur से कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है, देखो नदीम विद बॉल कितना सक्सेसफुल है, पांच मैच में बारह विकेट। इवन बैट फर्स्ट करेगा ना जनता, इनको लगेंगे कि ये अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो डेथ करेंगे तो बढ़िया पिक है। हाँ बढ़िया पिक है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, काम है इनका बॉलिंग करना, बट अगर बैट फर्स्ट हो गया ना भाई, ये जो बंदा है ना नदीम, ये आपको बैटिंग से ना एक्स्ट्रा थर्टी पॉइंट दे सकते हैं गाइस, बहुत स्ट्राइकिंग एबिलिटी है। साथ ही साथ बॉलिंग से दो विकेट ले गया तो वहाँ पे भी एक बढ़िया चॉइस है।
सानू इब्राहिम देखो जनता बना रहे हैं, सानू इब्राहिम को सेकंड मैच में कैप्टन बनाया था, फर्स्ट मैच में इन्हों, इनको कोई सिलेक्शन ही नहीं किया था। मैंने बोला था इसको रखो और वाइस कैप्टन बना लो, वो मैच अलग था। अब सेकंड मैच अलग है। अब ये थर्ड वाला मैच में ना अगर एक चीज़ आप ध्यान से देखोगे ना, एस इब्राहिम एक अच्छे प्लेयर है, बट ये विद बैट बहुत सक्सेसफुल थे नहीं। ऊपर में मैंने जब रिकॉर्ड बता रहा था ना, एस इब्राहिम का अगर देखोगे बैटिंग से ना छः मैच में केवल 125 रन था, तो ये विद बैट सक्सेसफुल नहीं है, बट विद बॉल ये डिसेंट है, एकदम से भयानक नहीं है। छः मैच में ग्यारह विकेट है, पचपन ओवर में विकेट मिलते हैं, एक विकेट टेकर है, बट बहुत ज़्यादा अच्छा बॉलिंग आप किसको किसके मतलब किससे देखने को मिलेगा, वसीम अली। ये ना एज अ बॉलर ज़्यादा बेटर है, बट अगर आप देखोगे कोई कोई बॉलर होता है ना जो विकेट लेके जाते हैं गंदा बॉल से भी, वो है एस इब्राहिम, ठीक है। अब कलीमुल्ला, अब ये डिफॉल्ट पिक है, ये इंटरनेशनल मैच खेलता है, एक्सपीरियंस प्लेयर आपको लेना ही पड़ेगा। हुसनैन अब लास्ट मैच में पिटाई हुआ था, इस मैच में डिफेंशियल ट्राई कर सकते हो। के एच डब्ल्यू से अगर बताओ तो मुजाहिर रजा, हाँ मुजाहिर रजा जो है ना सात मैच में सोलह विकेट निकाला है, इन्होंने अच्छा खेला था सीनियर वनडे। अमीर कलीम का सात मैच में बारह विकेट था, इन्होंने भी गाइस डिसेंट विकेट निकाला। तो इन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, देखो चार विकेट का डिफरेंस है। अमीर कलीम आपको बैटिंग से पॉइंट देंगे, मुजाहिर आपको बैटिंग से पॉइंट नहीं देंगे। जनता किसको बना रहा है कैप्टन? मुजाहिर रजा को। मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बट मेरा क्वेश्चन है, अमीर कलीम भी खराब पिक नहीं, स्टेट इंटरनेशनल प्लेयर है, तो आप अमीर कलीम को बैक कर सकते हो इस मैच में भी बताना चाहता हूँ। बॉल फर्स्ट करता है तो आर सत्तर, बैट फर्स्ट होता है तो दानिश मोहम्मद होंगे मेरी टीम का पिक। बाकी अर्जुन जो है इनको भी ट्राई कर सकते हो, जीशान सिद्दीकी डिसेंट सा पिक है। अर्जुन लास्ट मैच में बैटिंग किया नहीं, जो इनका बैटिंग से ये सक्सेसफुल कभी भी थे नहीं, तो उन्होंने लास्ट मैच में बैटिंग भी किया नहीं। अब B U B R U S से मैं बताऊँ ना, बर्जन ने दोनों मैच में ना अच्छा बैटिंग किया है, खराब नहीं किया है, कंसिस्टेंटली बैटिंग डाल रहा है। वहीं पे अगर सानुद देखोगे ना, ये विद बॉल बेटर है, खास करके इनको बॉलिंग भी ज़्यादा मिलता है, बट ये बैटिंग से अब तक ज़्यादा कुछ किया नहीं है। और अगर आप ध्यान से देखोगे ना, मेरा मानना है कि जी बर्जर एक ऐसा बैट्समैन बेटर है, सनुद ऐसा बॉलर बेटर है। जी बर्जर को फेस करना पड़ेगा मुजाहिर रजा को, नो डाउट सनुद को भी फेस करना पड़ेगा। अब मुजाहिर रजा सनुद को तो जल्दी निकाल सकता है, बट बर्गर को मुश्किल होगा शायद निकालना। खलीद खेल हुआ एक मैच में ग्यारह, एक मैच में बयालीस। वसीम अली ने दोनों मैच में कमाल का बैटिंग था। मैंने जैसे कि फर्स्ट सेकंड मैच में बोला भी था, वसीम अली एज अ कैप्टन सबसे सेफेस्ट पिक है और इन्होंने परफॉर्मेंस भी दिया था। बैट फर्स्ट तो और भी ज़्यादा सेफेस्ट है मेरे हिसाब से। नसीम खुशी छोड़ दो, मोहम्मद नदीम बैट फर्स्ट करता है तो भी डिसेंट पिक है, सेकंड करेगा तो जनता, मतलब बॉल फर्स्ट करेगा तो जनता तो बनाएंगे इनको। कलीमुल्ला एक डिसेंट पिक है, चार चार ओवर वाले bowler. Husnain Shah ball first I think try करना। देखो इनका काम है बैटिंग करना, बॉलिंग करना, बैटिंग करना नहीं है काम, तो बॉलिंग अगर फर्स्ट होता है तो ही बेटर होगा, अदरवाइज मत करो। अब इनको तो फिलहाल रोटेशन पे रखो। अब ओपनिंग बॉलिंग इनसे कलीमुल्ला, वसीम अली, एम पटेल डेस्ट में नदीम करते हैं, कलीमुल्ला करते हैं, सनीद इब्राहिम थोड़े से पीछे से आते हैं, मतलब ये वो होता है ना सोलह सत्रह वाला ओवर डालता है, बट उसके बाद से नदीम और कलीमुल्ला ज़्यादातर डेथ, प्रॉपर डेथ डालते हैं। अब ये कुछ पास रिकॉर्ड है, यहाँ पे कुछ प्लेयर्स आप चाहो तो देख सकते हो। अगर न्यू प्लेयर ऐड हुआ, जैसे कि जे रमानंदी बहुत खराब पिक नहीं है, बट इस सीरीज में बॉलिंग ज़्यादा किया नहीं, हम लोग नहीं लेंगे।
बर्गर जो है ना चौदह मैच में बत्तीस का एवरेज से तीन सौ इक्यासी रन है टी ट्वेंटी में, एक डिसेंट प्लेयर है, आप ट्राई जरूर से कर सकते हो। के एच डब्ल्यू से मैं अगर बताऊँ ना, देखो ये रीज़न है के एच डब्ल्यू का अच्छा परफॉर्मेंस का गाइस। जीशान सिद्दीकी कंसिस्टेंटली अच्छा बैटिंग कर रहा है, जिसके कारण इन्होंने शायद तीन में से दो विन भी किया है। अमीर कलीम लास्ट मैच में भयंकर खेला था, देखो चार ओवर डाल रहा है बंदा, टॉप ऑर्डर में खेल रहा है, मेरे हिसाब से सेफेस्ट पिक है एज अ कैप से। शिरकर कर छोड़ दो। दानिश मोहम्मद देखो इनका काम है बॉलिंग से ज़्यादा बैटिंग से कम, इन्होंने बैटिंग से ज़्यादा कर रहे हैं बॉलिंग से कम, तो ये अपना as a batting allrounder treat कर लो। तो फिलहाल बॉल फर्स्ट करता है तो शायद हम लोग रोटेशन इनके साथ कर सकते हैं, स्पेशली अगर ऑप्शन देखोगे ना आठ सत्तर जो है ना वो बंदा अगर खेलता है ना डेथ कराएगा तब मैं आठ सत्तर को लूँगा, अदरवाइज मैं शायद ना लूँ। दानिश मोहम्मद अब छो उसके बाद डिसीजन होगा दानिश और आठ सत्तर से जो बैट फर्स्ट करेगा तो दानिश को ट्राई करने से कर सकते हो, बट बैट सेकंड करेगा तो आठ सत्तर के साथ ही जाना मैं प्रेफर करूंगा, क्योंकि अगर डेथ कर गया दो ओवर तो वहाँ पे एक, एक से दो विकेट मिल सकता है। अमीर अली फिलहाल हम लोग नहीं लेंगे। सीन नोवाक बैटिंग बहुत नीचे करते हैं, देखो अमीर अली सीन नोवाक बैटिंग बहुत नीचे करता है, ले तो सकते हैं हम लोग, क्यों नहीं ले सकते, जरूर से ले सकते हैं, बट अगर आप देखोगे ना रोटेशन का मौका मिलेगा तो रोटेशन भी कर सकते हो दोनों के साथ। सीन ने अच्छा बैटिंग किया तो शायद इनका प्रमोशन भी हो जाए। दानिश ऊपर, मुझे जो लग रहा है कि इस मैच में दानिश नीचे आ जाएंगे और ये दो बंदा ऊपर खेलेगा। अर्जुन लास्ट मैच में विकेट निकाला था, आर सत्तर बॉल फर्स्ट बेटर पिक है, अदरवाइज रोटेशन। मुजहिर रजा आपकी टीम में मस्ट हैव है, तीनों मैच में तीन तीन विकेट है और ऐसा अहमद हो गया। ओपनिंग बॉलिंग आर सत्तर एम रजा, डेथ में एम रजा आर सत्तर ए धीमान आपको करते हुए दिख सकता है। कुछ प्लेयर्स है जो आपको गाइस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, अगर ऐड हुआ न्यू तो आप हल्का सा आके रिव्यू भी कर सकते हो। कैप्टन चॉइसेस में बराना वसीम अली सेफेस्ट है मेरे हिसाब से, अमीर कलीम भी सेफ है, दोनों मेरे हिसाब से सबसे सेफ है। अब एम रजा जो है ना तीन मैच में तीन तीन विकेट निकाला, बट जी चंद्रशेखर भी गाइस दो मैच में तीन तीन विकेट निकाले थे, फिर जाके गाइस ये रुक गया था, तो इनका भी तो कभी तो कांटा रुकना है। बट जो ये ऑलराउंडर है ना दोनों एकदम प्योर ऑलराउंडर है, इधर बैटिंग वरना बॉलिंग वरना दोनों से पॉइंट देंगे, तो इन दोनों को भी हम लोग बैक कर सकते हैं। फ्यूचर अपडेट वगैरह बीबीएल के अपडेट के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। फिलहाल जो मैंने टीम बना के रखा, अमीर कैप्टन है, वीसी है वसीम अली। अब एक्सपीरियंस के लिए मैंने अमीर को कैप्टन बनाया, ऑल्टरनेट भी आप कर सकते हो, बेशक कर सकते हो गाइस, कोई मतलब यहाँ पे मना नहीं है। एस इब्राहिम को मैंने फिलहाल लिया, एम रजा, यहाँ पे जी बर्जर भी आप ट्राई कर सकते हो, स्पेशली अगर बैट फर्स्ट हुआ, रिपीट करूँ, एस इब्राहिम अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो ट्राई कर सकते हो, जी बर्जर अगर बैट फर्स्ट किया तो ट्राई कर सकते हो। ये देखो क्या मतलब एक रिस्क है, कुछ नहीं है। देखो बेसिकली क्या होता है ना, एस इब्राहिम ने एक विकेट निकाल लिया और जी बर्जर ने अगर बीस रन किया ना तो एस इब्राहिम ज़्यादा पॉइंट दे देंगे, बट वहीं पे अगर एस इब्राहिम विकेटलेस चला गया और जी बर्जर अगर पंद्रह भी रन कर दिया तो जी बर्जर ज़्यादा पॉइंट देंगे, वही बात होता है। जीशन सिद्दीकी के खेल, एस नोआ के हमारे पास, एम नसीम है, कलीमुल्ला है हमारे पास, एम नदीम है और नीचे भाई है डेनिश डी मोहम्मद। अगर बॉल फर्स्ट हुआ इस टीम का तो गाइस मैं डी मोहम्मद को नहीं लूँगा, आर सत्तार को लूँगा। थोड़ा सा रिस्क लेना है गाइस, रिस्क नहीं लोगे तो गाइस टीम कैसे अलग बनेगा, और अलग नहीं बनेगा तो आप डिजर्व नहीं करोगे विन करना। तो डिजर्व करने के लिए गाइस कुछ अलग, और हाँ ऑब्वियस सा बात है, लॉजिकली अलग बनाओ, ऐसे हकाओ गाइस चार ऑलराउंडर या तो गाइस आप तीनों विकेट कीपर को लेके बैठ गया, ऐसे करके मत बनाओ, डिसेंट खेलो, लॉजिकल खेलो एंड अच्छा मैच होगा तो आप अच्छा विन भी करोगे, लॉजिक अगर काम किया तो। Thank you guys, future update के लिए टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you.